दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्यूंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला के लिए नमस्कार दोस्तो प्यारे भैयों और बैनों हर आदमी चाता है बिजनस करना आज की तारीक में बहुत से लोग ऐसे चंगर में फस जाते हैं कि बाद में पश्टाना पड़ता है मेरी भाद दियान से सुनो जिस चीज की आपको जानकारी है वो ही काम करना चाहिए पहले अपन मार्किट बनाओ नफे नुकसान का नुमान लगाओ फिर मशीन खरीदो अगर बिना सोचे समझे किसी भी काम में हाथ दालोगी तो जिन्दगी वर पश्टाने के इलावा आपके पास कोई चारा नहीं होगा इस चैनल पर दिखाए गए बिजनस आइडियास को करने के लिए आप पर कोई दबाव नहीं है आप अपनी मजजी से जो चाहें वो बिजनस कर सकते हैं हमारा अदेशिये आपको नए बिजनस आइडियास के बारे में जानकारी देना है ना कि आपका नुकसान पहुचाना हम उन सभी बेरोजगार की मदद करना चाते हैं जिनके पास कोई जोजगार नहीं है तो चलो मुद्दे की बात पर आते हैं आज की हमारी वीडियो नोटबुक मेकिंग बिजनस के बारे में है साथ में इसमें परियोग होने वाली मटीरियल मशीन की जानकारी मेंटेनेंस के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे इससे बनने वाले प्रोड़क्ट की मार्केटिंग के बारे में बताएंगे दोस्तो आज हमारे देश में बेरुजगारी बहुत बढ़ रही है दोस्तो हमारी कोशिश यही है कि हमारे देश का हर नौजवान चाहे बेरुजगार यूवक मही लाएं पुरेश अपना खुद का बिजनस लगा कर अच्छा खासा मुनाफ़ा कमा सके तो आए दोस्तो सबसे पहले हम नोटबुक बनने की प्रकिरिया देखते हैं तो यह प्रकिरिया तीन स्टेस में होती है जो तीन अलग-अलग मशीनों में किया जाता है सबसे पहले इसमें निटिंग मशीन का परियोग होता है पहले पेज को प्रिंटिंग कवर के साथ निटिंग मशीन में रखकर स्टैपल करते हैं अब manual machine में इसे आप हाथ से या पैर से इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें range के मताबिक कई variety आती है knitting machine में manual, semi-automatic, automatic machine भी आती है सबसे पहले हम page raw material लेते हैं जिसको ruled paper कहते हैं जिस पर पहले से ही lime खीची रहती है paper में भी कई variety आती हैं ये kore paper के रूप में भी आती है इसमें 3 lime भी खीची होती है दोस्तो इस page की कीमत 40 से लेकर 60 रुपे तक होती है notebook को pin से staple करने के बाद हम दूसरे step में हम edge squaring machine का परियोग करते हैं इस machine की कीमत की मदद से हम notebook के edge को एक नए finishing देते हैं दोस्तो इस machine की मदद से हम एक साथ 8 notebook के edge square कर सकते हैं आपको सिरफ notebook को एकठा कर इस machine में रखना होता है ये machine अपने आप notebook के edge को square में बदल देती है आप इस machine को घरेलू electricity से भी चला सकते हैं दोस्तो notebook बनाने की तीसरी और आखरी प्रकिरया notebook cutting machine के माद्यम से किया जाता है इंडिया machine भी घरेलू electricity से चल जाती है सबसे पहले हम notebook को एक कठा करके इस machine में रखते हैं cutting machine में notebook की cutting के लिए एक regular line बनी होती है उसी line के मुताबिक हमें notebook रखनी होती है दोस्तो आप इस machine से notebook को एक सार काट सकते हैं आप एक मिनट में 32 notebook त्यार कर सकते हैं इन तीनों machine के rate आपको screen पे दिये गए number से मिल जाएगा आप इनसे machine लेकर अपना business शुरू कर सकते हैं और अगर बात आती है raw material की तो वो आपको अपनी city से असानी से मिल जाएगे लेकिन अगर आप अपनी city से नहीं लेना चाते हैं तो आपको जो screen पे दिये गए number थे इनसे आप raw material भी ले सकते हैं आप जिनसे machine लेंगे वो engineer भी provide करते हैं उनसे machine के training ले सकते हैं दोस्तो raw notebook making machine के लिए तीन परकार के raw material की ज़रूरत होगी जिसमें पहला ruled paper होता है जिसमें पहले से ही line खीची होती है दोस्तो ये विबिन परकार की quality के हिसाब से market में मिलता है जिनकी कीमत 40 रुपे से लेकर 60 रुपे केजी तक होती है दोस्तो दूसरा raw material notebook cover होता है जो की विबिन परकार की quality के हिसाब से मिलता है इसकी कीमत 80 रुपे 20 रुपे तक होती है दीसरा raw material तार होता है जो की notebook में steple करने के काम आता है एक दिन में आप 8000 notebook त्यार कर सकते हैं दोस्तो अब बात करते हैं कि notebook की marketing कैसे करे notebook को बेचने के लिए आप अपने नजदीकी market की wholesaler या stationary shop से संपर कर सकते हैं या फिर आप notebook India Mart site पे भी बेच सकते हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना ही उमीद करते हैं कि आपको इस वीडियो में कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा धन्यवाद कि लाकículos प्रू SHR अपड़ी कैसे लुग कि दोल्चमी ऑ्या भाब झाल्रू SHR ह grieving